क्या आप भी फेसबुक पेज पर मोबाइल की मदद से गेम वगैरह की लाइव स्ट्रीम करना चाहते हो तो बिल्कुल सही वीडियो में आए हो, क्योंकि आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को फुल डिटेल के साथ explain karne wala हूं कि आप किस प्रकार मोबाइल की मदद से फेसबुक पेज पर एक प्रोफेशनल वे में लाइव स्ट्रीम कर सकते हो। प्रोसेस बड़ा ही सिंपल सा है, बड़ी आसान से आप लोग समझ भी जाओगे, बस शर्त इतनी सी है, वीडियो को पूरा देखना है, स्किप नहीं करना है। तो चलो शुरू कर लेते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अजय और आप देख रहे हो Tech Saved. और यदि आप लोगों ने अब तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लो, साथ ही वीडियो को लाइक कर दो। देखो भाई, सबसे पहले आप लोगों को एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना पड़ेगा जिसका नाम है प्रिज्म लाइव स्टूडियो। इसी की मदद से आप फेसबुक पेज पर लाइव स्ट्रीम कर सकते हो, वो भी प्रोफेशनल वे में। केवल फेसबुक पर ही नहीं बल्कि आप यूट्यूब और जितने भी बाकी लाइव स्ट्रीम के प्लेटफॉर्म है उन पर भी इस एप्लीकेशन की मदद से लाइव स्ट्रीम कर सकते हो। पैंतीस एम बी इस एप्लीकेशन का साइज है और बिल्कुल कॉस्ट ऑफ फ्री एप्लीकेशन है, ना आप लोगों को कोई वाटरमार्क वगैरह देखने को मिलने वाला है। तो बाकी डिटेल मैं आप लोगों को मेरी मोबाइल स्क्रीन पर लेकर समझाता हूं। तो अभी आप मेरी मोबाइल स्क्रीन देख पा रहे होंगे, मेरे मोबाइल में Prism live studio already installed है, तो मैं इसको ओपन कर लेता हूं। जैसे ही ये एप्लीकेशन ओपन होती है तो पहला स्टेप होता है लॉगिन का। इसके अंदर आप अपने फेसबुक अकाउंट के साथ भी लॉगिन कर सकते हो और साथ ही जीमेल अकाउंट के साथ भी लॉगिन कर सकते हो। मैं यहाँ पर जीमेल अकाउंट के साथ लॉगिन करने वाला हूँ, तो गूगल पे क्लिक करता हूँ, जीमेल अकाउंट सामने आता है। इस पर क्लिक करके मैं अपने जीमेल अकाउंट को इसके साथ कनेक्ट कर लेता हूँ और मेरा लॉगिन यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है। जैसे ही लॉगिन कंप्लीट होगा तो आपके सामने कुछ इस प्रकार की स्क्रीन आएगी। यहाँ पर आप लोगों को ओके पर प्रेस कर देना है। अब नीचे की तरफ देखो, कनेक्ट, लाइव और वीडियो, इस प्रकार के कुछ ऑप्शन हो गए। आप लोगों को लाइव पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही लाइव पे आओगे तो यहाँ पर आप लोगों को दो ऑप्शन दिखाई दे रहे होंगे, कैमरा और स्क्रीन। आप लोगों को स्क्रीन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर ओके पर क्लिक करना है और जो भी परमिशन मांगे आप लोगों को दे देनी है। अब बैक जाना है। जैसे ही बैक जाओगे तो आपको यहाँ पर स्क्रीन कास्ट लिखा हुआ दिखाई देगा। लेकिन अब हम लोगों को यहाँ पर अपने फेसबुक अकाउंट या फिर फेसबुक पेज को लिंक करना है। उसके लिए आप लोगों को रेडी पर क्लिक करना है। जैसे ही रेडी पर क्लिक करोगे तो सेट डेस्टिनेशन नाम का एक ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही क्लिक करोगे तो आपके सामने अकाउंट कनेक्ट करने का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होगे, फेसबुक ही नहीं, आप जितने भी एप्लीकेशन देख पा रहे हो इनके ऊपर भी आप लाइव स्ट्रीम कर सकते हो इस एप्लीकेशन के जरिए। तो हम यहाँ पर फेसबुक पेज को कनेक्ट कर लेते हैं। फेसबुक पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर देखो कनेक्ट फेसबुक या फिर Facebook custom R T M P. R T M P क्या होता है आप लोगों को नहीं पता तो गूगल कर लेना, मुझे पता है लेकिन बताऊंगा तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। एक स्ट्रीम की होती है, उसका इस्तेमाल करके आप विदाउट लॉगिन करके यहाँ पर लाइव स्ट्रीम कर सकते हो। लेकिन मैं फिलहाल कनेक्ट फेसबुक के साथ जा रहा हूँ क्योंकि ये सिंपल पड़ता है। तो यहाँ पर कनेक्ट फेसबुक पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे इस पर क्लिक करता हूँ तो मेरे से मेरी लॉगिन डिटेल मांगी जाएंगी और यहाँ पर मैं शायद ऑलरेडी अपने आप ही उठा लिया भाई, इन्होंने कंटिन्यू कर लेते हैं। तो इन्होंने अपने आप मेरा यहाँ पर फेसबुक अकाउंट उठा लिया है। तो नीचे की तरफ देखो भाई, यहाँ पर my page का ऑप्शन आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा, बिल्कुल थर्ड ऑप्शन, इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपके फेसबुक पेज पर जितने भी पेज हैं आप लोगों के सामने आ जाएंगे। फिलहाल मैं यहाँ पर गेमिंग भाई जी के साथ लाइव स्ट्रीम करने वाला हूँ, तो इसको सिलेक्ट करके ओके प्रेस कर लेता हूँ।
अब हम यहाँ पर करेंगे वीडियो क्वालिटी की सेटिंग। तो आप लोगों को 720p लिखा दिखाई दे रहा होगा गेमिंग भाईजी के जस्ट नीचे, इस पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पर जाकर सबसे पहले आप लोगों को रेजोल्यूशन सेलेक्ट करना है। 720p के साथ करने वाले हो या फिर आपकी नेट स्पीड बढ़िया है, अपलोडिंग स्पीड, तो 180p के साथ भी आप लोग जा सकते हो। ओके प्रेस कर लेते हैं। फिर आती है वीडियो क्वालिटी की बात, इसको अडेप्टिव ही रखना। बिट रेट कंप्यूटर के लिए 4500 रिकमेंडेड होता है, मोबाइल के साथ जाओगे तो भैया हज़ार कर लेना, क्योंकि लैग होगा, फिर मज़ा नहीं आएगा आप लोगों को। और फिर आती है बात फ्रेम रेट की। यदि आप गेम प्ले वगैरह कर रहे हो तो 60 FPS select करना, लेकिन मेरे मोबाइल में रियर कैमरा ही 60 FPS support करता है, तो इसकी वजह से मैं यहाँ पर सेलेक्ट नहीं कर पा रहा हूँ। इसके अलावा आप लोगों को और कुछ छेड़ने की ज़रूरत नहीं है, ओके पे प्रेस कर लेना है। अब आप लोगों को अपने मोबाइल पर कुछ इस प्रकार प्रेस करना है, तो आप लोगों के सामने ये ऑप्शन आ जाएंगे। सबसे पहले मीडिया का ऑप्शन है, यहाँ से आप अपने इंट्रो वगैरह को सिलेक्ट कर सकते हो। वीडियो एंड फोटोज़ पर क्लिक कर लेना और यहाँ से आप कुछ भी मतलब जो फोटो लगाना चाहो सिलेक्ट कर सकते हो। प्लेलिस्ट है, इसकी ज़रूरत आप लोगों को छेड़ने की ज़रूरत नहीं है। टेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर आप अपने गूगल पे नंबर, पेटीएम नंबर वगैरह को लाइव स्ट्रीम पर ऐड कर सकते हो, जहाँ से आप रिवेन्यू भी कमा सकते हो। अब चलते हैं आगे। आगे आता है विड्थ का ऑप्शन, इस पर क्लिक करोगे यहाँ पर आप चैट वगैरह जो होती हैं स्क्रीन पर देख सकते हो। जो आपकी ऑडियंस है लाइव चैट करती है वो आप लोगों को स्क्रीन पर दिखाई देंगी लाइव स्ट्रीम के दौरान। यहाँ से आप लोगों को सबसे पहले ऑप्शन मिलता है शो लेयर। यदि यहाँ पर आप केवल स्ट्रीम स्क्रीन ओनली कर लेते हो तो आपको ही दिखाई देगी, आपके ऑडियंस को दिखाई नहीं देगी। और बोथ स्क्रीन कर लेते हो तो आपको भी दिखाई देगी और आपके ऑडियंस को भी दिखाई देगी। अब डिस्पेयरिंग चैट मैसेज कितने समय के बाद आपका वो मैसेज मतलब डिस्पेयर हो जाएगा, आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। इसके अलावा आप लोगों को यहाँ पर कस्टम थीम भी मिल जाते हैं, किस प्रकार का स्टाइल आप चूज करना चाहते हो बड़ी आसानी से कर सकते हो। उसके बाद आप लोगों को सेव कर लेना है। तो अपना यहाँ पर सारा काम हो चुका है। हम फिर से वापस आते हैं। यहाँ पर गो लाइव का ऑप्शन है, इससे ऊपर देखो यहाँ पर आप लोगों को सबसे पहले टाइटल डालना पड़ेगा। तो हम यहाँ पर अपना गेम खेलने वाले हैं, तो यहीं पर लिख लेते हैं गेमिंग भाई जी ही लिख लेता हूँ मैं, लिख के इसे डन कर लेते हैं। यहाँ से आप, यहाँ से भी आप इंट्रो वगैरह सेट कर सकते हो या फिर जो मैंने बताया वहाँ से भी कर सकते हो। यदि आप फेसबुक पर कर रहे हो तो थंबनेल वगैरह यहाँ से चेंज नहीं कर सकते हो। तो बाकी का स्टेप मेरे को मोबाइल से दिखाना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर यदि मैं गो लाइव कर दूंगा तो भाई स्क्रीन रिकॉर्डिंग बंद हो जाएगी। तो चलो अभी मैं अपने मोबाइल को उतारता हूँ और आप लोगों को यहाँ पर दिखाता हूँ। तो भाई यहाँ पर मैं आप लोगों को एक बात बताना भूल गया, आप जब इस एप्लीकेशन का इस्तेमाल करो तो अपने मोबाइल की स्क्रीन रोटेशन को ऑन कर लेना, क्योंकि आप लोगों को लाइव स्ट्रीम के दौरान गेम कुछ इस प्रकार पकड़ना होता है, ठीक है। और बैकग्राउंड में आप अपने उस गेम को ओपन कर लेना जिसकी आप लाइव स्ट्रीम करने वाले हो, ताकि जैसे ही आप लाइव पे क्लिक करो उसके बाद एकदम से आप गेम को ओपन कर सको। तो यहाँ पर आप लोगों को वापस आना है, ये जो येलो रंग का बटन दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक कर देना है और जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप लोगों को स्टार्ट now दिखाई देगा, उस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपकी लाइव स्ट्रीम अब स्टार्ट हो जाएगी, जल्दी से गेम को ओपन कर लेना है। तो ये अपना गेम ओपन हो गया है। अभी यहाँ पर देखो आप लोगों को <laughs> ये ऑप्शन दिखाई दे रहा है ना, जो प्रिज्म स्टूडियो का लोगो है, इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके सामने कुछ ऑप्शन आते हैं। अरे हो जा भाई, ये आ गई ऑप्शन, देखो कैमरा ऑन ऑफ का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ से देखो आप लोगों को नीचे की तरफ फेस कैम भी दिखाई दे रहा होगा, चैट ऑफ का ऑप्शन, ऑन ऑफ का ऑप्शन मिल जाता है, माइक ऑन का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पर स्क्रीन कास्ट का ऑप्शन आप लोगों को मिल जाता है। फिलहाल के लिए मैं बंद कर देता हूँ, ठीक है। तो <laughs> मैंने यहाँ पर बहुत पुराना गेम कर रखा है चालू, तो यहाँ पर मैं लाइव स्ट्रीम ओपन कर चुका हूँ, ठीक है, चालू कर चुका हूँ। लेकिन अब हम लोगों को देखना है क्या भाई अपने पीसी में भी ये हम लोगों को दिखाई देगा। तो चलो भाई पीसी के अंदर चलते हैं, थोड़ा सा आगे मैं कैमरा रख देता हूँ ताकि आप लोगों को दिखाई दे जाए। और हम करते हैं अपने क्रोम को ओपन। क्रोम को ओपन कर लिया है, अभी हम जो को जाना है गेमिंग वाईजी के अंदर और देखना है भाई क्या यहाँ पर अपनी लाइव स्ट्रीम आई है। आई है, देखो ये चल रही है आप लोगों के सामने। लाइव स्ट्रीम मैं चला देता हूँ फुल करके, और अभी आप लोगों के सामने लाइव स्ट्रीम भी चल रही है, देखो, ठीक है। अभी मैं दोनों चीज़ आप लोगों को दिखाता हूँ, जो यहाँ पर मैं करूँगा वही आप लोगों को कुछ देर के बाद यहाँ पर कंप्यूटर के अंदर देखने को मिलेगा। ये हो गया भाई चालू अपना। अब लेते हैं, दौड़ाते हैं इसको। ये देखो अभी कंप्यूटर के अंदर भी आप लोगों को चलता हुआ दिखाई देगा। तो कुछ इस प्रकार आप मोबाइल की मदद से फेसबुक पर लाइव स्ट्रीम कर सकते हो। तो भाई ये एक सिंपल सा प्रोसेस है जिसके जरिए आप अपने Facebook Page पर मोबाइल की मदद से एक प्रोफेशनल वे में लाइव स्ट्रीम कर सकते हो। बहुत ही शानदार आउटपुट आप लोगों की लाइव स्ट्रीम में देखने को मिलेगा इस एप्लीकेशन की मदद से। तो I hope आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं बहुत जल्द एक नई इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।